नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के एक वाफिर से लक्षे क्लासिस के यूट्यूब चैनल पर और आज हम अंतराश्टित जैवेवित्ता के विशेय पर चर्चा करेंगे और इससे संबने जो कुछ महत्पूर्ण पक्ष होते हैं उस पर जानेंगे कि जैवेवित्ता ऐसी जाता है इस बार इसी टीम क्या रही है और इसके रावा में जैवेवित्ता होती क्या है भाधत में एक चोल को से चछित रहें जो झोख एक दर से प्रशं हमारे अग्जांस में बन जाते हैं और चेर करें अपने दोस्तों में ज्यादा सब्सक्राइब जरूर करें चलते हैं इससे पहले हम पॉइंट्स पर चलें हम यह देख लेते हैं कि अभी हाल ही में अंतराश्टिय जैविवित्ता दिवस को मनाया गया और देखा गया कि भारत में चार प्रमुख जो है बायोडाइवर्सिटी मैं 22 मैं 22 माइ को अंतराश्टिय वैयोडाइवर्सिटी ड़े मनाते अंतराश्टिय जैविविद्ता दिवस को तो इसके साथी के आगे बढ़ते यह होती क्या है अगर लोग देखें या समझने का प्रियास करें तो विशेश रूप से एक छेत्र या पारिस्थिती की तंत्र में सभी प्रजातियों को संदर्वित करने के लिए किया जाता है यारे कि यह कोई छीत्र है और यह झीन कर रहें जीषếu करें यहां संपन डुकार्त प्राकियों स्जीद क्रस्व यहां पर मुझे लगता आप confusion होना चाहिए किसी को भी कि भारी वरकम सब्द आ गया तो कुछ नहीं कोई प्रत्वी पर कोई विशेश रूप से कोई एक छेत्र हो या एक एको सिस्टम हम उसे कह देते हैं जहां पर सभी प्रकार की प्रजातिया यानि प्रजातिया कई हो सकती है और वो जब किसी एक छेत्र में निवास करती है और तो उनकी पूरी संख्या है उसको हमनों क्या वोला जैव विवित्ता से परिपूर्ण छेत्र बोल दिया तो यहीं जो होता है क्या होता है जैविवित्ता होता है तो इस जैविवित्ता छेत्र में मुख्य रूप से अगर हम देखें तो पौधो वैक्टीरिया जानवरों मनुश्यों सहीत हर जीवित चीज़ को इसमें संदर्वित किया जाता है ना तो इसमें जीवित चीजों को देखा जाता है ना कि किसी भी परकार के अजशब करेंगे वह किसी बात करेंगे जैविक की बात करेंगे कि ऊजैविक कंसेप्ट कि कि क्या हो 大Er?". जैसे कि वायू हो गई हो गई म्रदा हो गई जल हो गया पर्वत पठार इत्कियाद्य то इनसे हमें जैव बीवित्ता इस मतलब नहीं होता है जाइब года किसे से नहीं यह कंसेप्स काँ परियावरण से समद्य प्रशनते वह इसी से ही संबंधित होते हैं तो यह दerson खेत्र हैं वो मुख्य रूप से पाए कहा जाएंगे यह जो पाए जाएंगे पर जैबिवित्ता वाले जेट्र वह उस्ट कटी बन्दिये छेत्रों में या फिर इसके साथ ब्रेकेट में लिख सकते हैं यहां उपोश्ण छेत्र भी आप इसको ध्यान में रख सकते हैं ठीक ह वहां पर अगर हम इसमें समझने का प्रयास करें थोड़ा तो ट्रॉपीक औंसर में बोलते हैं इसमि में करक रेखा क्या बोलते हैं गर्क migrate जो साढ़े 24 यऩ दिश्य संनी से कि इसी तरीके से यह है ट्रोपिक प्रिक व क्यार से हम बोलते हैं मकर्ष सर डिक्री में और यह भी जो है 25 25 में एक आधार खीचिक है जिसे हम एक्क्वेटर अग्रेजी में और हिंदी में भूमध्य रेखा बोलते हैं तो यह जो पूरा छेत्र है इनके बीच का इसी को ही क्या बोला गया है उश्ण कटिवंद्य छेत्र बोल दिया गया बड़ाई सिंपल टर्म है उश्ण कटिवंद्य छेत्र बोल दिया गया तो जो भी देश उश्ण कटिवंद्य छेत्रों में आ आते हैं उनमें मुख्य रूप से कौन सी क्या पाए जाएगा जैसे हम इसे यहां पर अच्छे से समझने का प्रयास करें थोड़ा सा तो यह आप देख रहे हैं कि जो यह पूरा डार्क एरिया किया हुआ है यह तो मुख्य रूप से जो है इस पर रूप से क्या है उस्ट यह चेत्र है जिसमें अगर आप देखेंगे तो हमारा प्यारा देश भारत भी आता है तो यहां पर आपको इस पर रूप से नजर आ रहे हो तो यहां पर ऐसा क्या है कि सबसे अधिक होती है क्योंकि इस चेत्र में सूरे का सूरे का प्रकास पूरे वर्ष जो है अधिक मातरा में आता है तो हम जानते हैं पर तो प्राप्त कर्ते हैं सूरे के पर एंपिजास निर्भर करते वाघे बन जाता है यहां पर सूर्य का प्रकास अधिक होगा वहां पर पेड़ पौधे जादा होंगे तो पेड़ पौधे जादा होंगे तो निर्भर रहने वाले मासाहारी जीवों की संख्या भी अधिक होगी तो सबसे अधिक जनसंख्या जैब विवित्ता जो है कहां पाई जाएगी उष्ण कटी बंदी चेत्रों में पाई जाएगी यह भी हमने यहां पर इसपर्ष्ट कर लिया अब हम बात कर लेते हैं कि जैब विवित्ता दिवस मनाया जाता है इसके बारे में कि इसकी सुरुवा जाके मुद्धों पर लोगों के बीच एक समझ और जागरुपता बढ़ाने के लिए 22 मई को कॉंसीडेट निर्धारित की उनाइटेड नेशन जनर्नल असेंबली ने 22 मई निर्धारित की जिसे अंतराष्टी जैब विवित्ता दिवस के रूप में मनाया जाएगा इंटर 2009 में इसके बार अगर हम बात करें तो वर्ष 2031 से satव महासागर्य विध्यान दिवस विझ्यान दशक के रूप में घोशित किया गया है विज्विन दशक के रूप में विग्यांद शक के लिए महासागरों के लिए कि महासागरों का में जैब विवित्ता है उसका संदक्षन किया उसमें जो रिसोर्स हैं उसका सतत रूप से इस्तेमाल किया जाए ऐसे नहीं समय के बाद वह खतम ही हो जाए इसी तरीके से तर्म दिया गया यह जाए तो इसी वर्ष Congo चीम रही है वह क्या रही है नड़ा 2022 की जो ठीम रही है सभी जीव के लिए एक साजा भावषये कानव मार्ण क्या रहा है किすậy जो हम समधान का हिस्सा है हम समाधान का हिस्सा है यह जो है 2021 कि किस की ठीम रही अंतराश्तिय जैव विविट्था दिवस की ठीक है जैव विविट्था दिवस की अगर हम बात करें तो 2022 में यह थीम है 2021 में यह थीम है तो लगे हां 20 में जय विवित्ता दिवस कब मनाते हैं हम लोग 22 माई को मनाते हैं तो इसी के साथ ही अगर हम आगे बढ़ें तो भारत के प्रमुख जय विविस्ता छेत्र कौन-कौन से हैं जल्दी से देख लेते हैं जो अक्सर समचारों में भी बना रहता है और अक्सर हम से पूछा जात चेत्र जाहां पर जीवों की प्रजातियां। जो है चरम सीमा से अधिक निवास करती हैं यहां पर भरमार है अलग-अलग परकार की ईवों की और यह जो चेत्र है अतिस समवेधन शीली है समवेधन शील मतलब किसी भी तरीके का अगर इसमें इंटर्वेंशन होता है मान भी ये प्रभाव पढ़ता है या मान भी रूप से किसी भी तरीके का क्या होता है इसमें इंटर्वेंशन होता है हस्तचेप होता है तो इससे क्या होता है कि पूरा ecosystem विगड़ सकता पारिस्थिति की तंत्र पर जो है नकारात्मक परभाव पढ़ सकता है और जैसी लिए इस छेत्रों को hot spot कहा घया भारत में कितने हैं भिश्व में से चार भारत में हैं तो चार कौन-कौन से हैं उस पर और भी चर्चा कर लेते हैं तो चार अगर होट स्पोर्ट की बात करें तो पहला हिमाले छेत्र है दूसरा पश्चिमी गाठ है तीसरा इंडो बर्मा छेत्र है और चौथा जो है सुन्डा लेंड है अब इसको दिमाल में फिक्स कैसे रख सकते हैं सिंपल जैसा कि मैं अक्सर क चेत्र है कि हमाले प्रवर parliament यहां पर है और यह पूरा छेत्र है भारत के हिस्से में न मिद congregation थोडाप डिखाया ऑग वह देश वह यह ब्याट से आ नाले हो गया इसके बाद दूसरी की हमने बात की थी तो वह कौन सा था पश्चिमी घाट यहां यह पूरा जो चैतर है यह क्या कहलाता है और यह भी जो है भारत का हौट इस पॉट आता है जैव विविर्ता हौट इसपोट यानि कि यहां पर भी जो है मुखे रूप से क्या बिभिन प्रिकार के प्रजातियों की संक्या मुख्य मुख्य रूप से यहां पर बड़े पेमाने पर पाई जाएगज 5 आग इंडो बर्मा छेट्र पालसा ही ऑप क्वाला हिस्साद डम में पहले मैय और मार्चा पहले बर्मा नाम तो इसके साथ मुख्य है यह हैं हमारे वह इसमें आते हैं जैसे कि मिघाले हो गया संका दक्षणी हिस्सा हो गया नागा लेंड हो गया मनीपुर हो गया मिजोरम हो गया तो यह जो छेत्र हैं वह इंडो बर्मा हॉट हौट स्पॉर्ट छेतर में आते हैं यह भी भारत का हार्ट है कि भारत के प्रमुक ज्यैव विस्था छेतरों एक है इस Alabama to the land वाला कि छेतर है वह आपका है अंड's के राख faninar ॥ breaths मैं अंडामन निकोवाद लिए प्र फोर्ट यो है बैस्टो वह और यहां पर जो है जै विवित्ता मुख्य रूप से पाई जाती है बहुत ही महत्कूंट छेत्र है जै विवित्ता की दिरिस्टी से तो यहां पर मानचित्र में हमने इन चारों सेक्शन को देख लिए जिन लोगों उन्हें नोट डाउन करना है मैं अटलाइस है तो अटलस पर लोकेट कर सकते हो सकते हो अराम से और कर सकते हो जाएं कर सकते हो तो कुछ पहले की गई है बिश्विस्तर पर बहरत में और इसी सब्सक्रण अधीनियम के द्वारा करें में इसी अधिरियम के दुआरा एंटी सी ए私 स्थापना की गई जो वागो के संदक्षन के लिए एक जिम्मेदार संस्था है इसके तरीक देखे तो जैविक विवित्ता अधीनियम 2002 में पारित किया गया भारत में जैविवित्ता के संदक्षन के लिए आद्र भूमी संदक्षन परवंधन नियम 2017 को पारित किया गया ताकि जो आद्र भूमिया है आद्र भूमिया क्या होती है जो नम भूमी है नम भूमी मतलब कि यह इस थलिये छेतर है यह जलिये छेतर है तो यहां जो जलिये और इस थलिये छेतर का जो मिलन हो रहा है यहां पर थोड़ा दलदली भाग होता है और इसी क ही को ही हम बोल देते हैं आद्रभुमी तो आद्रभुमी के संदक्षन के लिए राम सर्व dado राम सर्व कंवेंशन इरान में में हूँआ तह तो उसी चीज को लागू करने के लिए भारत में 2017 में इसके संदक्ष्ण को 5 जून आने वाली विश्व परियावरन दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 अप्रेल को पिर्थवी दिवस मनाया जाता है मार्च के अंतिम सनिवार को अर्थावर मनाया जाता है तो यह कुछ ऐसे दिवस हैं विश्व भर में जो मनाया ज करें कि कैसे रहुआ हम लोग तो मैं इप फिर से यहां पर आप लोग को कैंसे हम लोग जो है इक दूसरे से connected हैं जैसे अगर हम बात करें कि सुर्द का प्रकाश है जो रहा है उससे प्रकाश आएगा और जब प्रकाश आएका तो इस से भोजन बनाने की जो चमता है उर्जा बनाने की जो चमता है वो किसके पास है वो भी ब्रक्षों के पास है किसके पास है जो ब्रक्ष है हमारे उनके पास जो है यह चमता इस्थित है कि वो क्या कर सकते हैं भोजन बना सकते हैं क्या मानव भोजन बना सकता है सीधे तो मानव सी शाकाहारी जीव या फिर अगर हम यहां पर मानव सीर्ष पर बना दें तो मानव जो है सीधे पौदों से भोजन प्राप्ट कर सकता है अगर वह मासाहारी है तो शाकाहारी जीव का भक्षन कर सकता है इसी तरीके से कोई मासाहारी जानवर है तो वो क्या करेगा वो शाकाहारी पौधों से निर्भर रहते हैं या एक दूसरे से हम लोग connected रहते हैं तो हम सब एक दूसरे से connected हैं और यही कारण है कि जैविवित्ता को बचाय रखना जरूरी है जीवों का संदक्षन जरूरी है प्रकृती ने सभी को कोई न कोई काम देकर भेजा हुआ है और यही कारण है कि उनाटे नेशन जर्नल एसेंबली ने 22 मही को हर साल अंतराष्टे जैविवित्ता मनाने के लिए कहा है उद्देश्य मैंने आपको सुरू महीं बताया ताकि मानव इस चीज़ को समझ सके कि जैविवित्ता कितनी आविशक है और उनके आवासों को जानवरों के आवासों कर देपक है और झाउम सिः आवी पाल सके को तूम जाओा है ए विए आना है आविए यंस च्माना जडि़ मैंने आवरों के लिएर सूम।